नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्य त्रियंबिके गौरी नारायनी नमास्ते झाल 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 और स्वार नodel 9 एमेंग अीयुटिफुल वाव टीचा, टीचा, चलिए ना वाव आपने जितने वालों को ब्रेक लगवादी, कम से कम बेस्ट आफ लगतो बोलते जाएए यह विनबब, तैंक्यू आपने जाएए आपने जाएए इस साल, शिमला कार रैली जीतने वाले, खुश नसीब नौजवान का नाम है, मिस्टर आशुतोष कुमार मुबारक हो, की बटा अब भारा तो कोई बात नहीं, लेकिन तुमारा दिन जरू जीतने मेरी जाए अरे बेटा, सुरो, सुरो, जरा ये देखो, ये तुमारी टीचर है पहले चॉकलेट दो, अच्छा बेटा, देख लिया चॉकलेट, अच्छा बेटा, अब ध्यान से देखके बताओ, ये तुमारी टीचर है मैं नहीं जानता, ही, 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 बड़ा चलो यार, मीटा भी ले खुशकवरी भी नहीं दी अगर ऐसा प्रोडक्शन कट्रोलर होगा तो ये शूटिंग नहीं हो सकती बिलकुल नहीं हो सकती आज मेरा शॉट है घोड़े और पीली गाड़ी का घोड़े कल से मेरे सिर पे बंदे पड़े हैं लेकिन गाड़ी अभी तक नहीं आई ना पीली गाड़ी है ना गाड़ी लाने वाला जोली तो साफ रिलाक्स गाड़ी अभी आ जाएगी रिलाक्स जोली में तुमसे क्या मंगवाए था कुछ याद है के सर जॉनी मेरा नाम दूटी मेरा काम यह रही आपके पीली साडी पीली साडी अब मैंने पीली साडी नहीं पीली गाड़ी मंगवाई थी लगता है तुम आज शूटिंग कैंसल करवा के रहेगी रिलाइक मरे जाजो तो आज भी मेरे गाड़ी से थकरा जाओ इ Soziale कर माल जालेगाँ अपने अपनी आपको राधरी अंदुस्था था जो थो चुटनाव नहीं सर पीली गाडी ही पीली हो ये है पागल हो गया हूँ और इस में थोड़ा बहुत अंदा हो जाता है ना वरना इस पिली गाड़ी के नीचे में आपको पिली पिली गढें अजिए को तला से माशुक है काम बन सकता है यह पली पीना यार यार यह फवरा गया है पीली पीली इसने पीली है वे बेवकुफ लोपईये वाला हो के चार पहईये तो दूंड़ो नाम क्या है इसका इसका नम बिंदिया रहती का है इंडिया में तो हम सब रहते हैं क्या ठोकरा यार प्रबत तो बादर के सपार तो यार बैठो रहा गाड़ी में आओ मुझको ले चलो उसके घर हम। पंड़ित जाने को रिष्टा करवाने के लिए दूले की जबरत नहीं मगर गाड़ी की जुरूरत पड़ो अरे इस रिष्टे के लीए गाड़ी तो क्या तुमको प्लेन रहे सकता हो हलीकंटर दें सकता हूं तूक तो पाखल आदमी हो यार मेरे मतलब है कितने गिवाने कि अब कर देता है इस पीली गाड़ी के मालिक की ऐसी घूमी का बांधूंगा कि वो भी कहेंगे जानी ने क्या प्रोडक्शन समाला है प्रोडक्शन को लगता है पंडी जानी बहुत आगे की बात कर रहा है प्रोडक्शन अब ठीक से बात करना है इंप्रेशन जबाना है बिंद्या की माँ चमस्कार हो गया मैं तो कहता हूं कन्यादान करी ही दो इतने वड़े घराने का लड़का पैसे वाला दिल वाला नसीब आला अरे जरा भी घमंड नहीं है ही रहा ही उसे कहो बैठो तो लेट जाता है ऐसा लड़का कहां मिलता है हां कुछ जड़ा बोल रहा है जर व urban जज्ने हैं कर्ष साहरी दुनिया के कार वाले एक थे और यह पिली गारी वाले एक थरफ आ जिसut गारीจะ मैं आया हूँ आउस्कारि में तो उसके कुत्ते ब ediyor कों नेbooks करा मैं पीलेशा कर गुछा थी करे दिखने तूआ तो आपको तो बात पक्की, शर्मा गई, हमारी तरफ से तो बिल्कुल पक्की, वावा, बिंद्या की मा, जैसा आपने कहा, जैट मंगनी पड़ दिया, ओ एक सोनी कुडी दिला दे, चक्कर मेरा भी चला दे, खेगते, लिए वजा लुड़ खेगतों की लुषेसटे, कुज़ा गया की हरा है और लुड़िया की लिए, त सिरॉड़ से पीदी गारी के सामने सबने आकर हित्यास बन रहा क्या, कौन बिंधिया? अरे यह बिंधिया यार यह कोन फे? अब तो मुंसे पुज़े का मैं कोन हूँ? हाँ, कौन है आप? कामाल करता यार मेरे मैं रिष्टे की बात कर लें य defenses ले गाया था मैं इस गाड़ी का मालक हू, यार क्या हो गया यार? याद आया बात की नहीं मेरी रिष्टे की Пpower least क्या है कि वह फेकंपाट्या था मैंने क्या है कि वह शूटिंग के लिए जुट बोलने तो आफ करनाया चुटे मक्मार उठा के फेक दूगा लीचे मैं कि अचे अच्छ अच्छ आधा स्वाधा कि अच्छ रुटी के लिए नौकरी के ख़्ूड बोला था अच्छ वागी है कि अच्छ कि अ यह काड़ रख लो, सुबह आके गाड़ी ले ला होटल से आप कमाल के आदमी है, महबबत और इंसानियत क्या होती है वो आज मेने जाना सहाब मैं भी वादा करता हूँ आज रात तक किस लड़की का पता नहीं लगा तो मेरा नाम भी चौने नहीं आज से सारे काम एक तरफ और आपकी महबबत का पैगाम एक तरफ साब जी उसका नाम बिंदिया नहीं पूजा है पूजा? पूजा, वाइल्ट प्रावर होग के पास कॉनन कॉलनी में रहती है मामा परिसना घर में कोई नहीं है अड़ोस परस वाले उसके सब कुछ है बस्ती में बड़ी इजट है तारा रानी सेकेर्ट हाइट सूर में पढ़ाती है सरदे सरदे जब चुटी होती है बस्ती वाले के मजब भी करती है और शाम को दो गंटे पुझा सिम्ला स्टोर से मेरे लिए ड्राइफ्रूट्स ले आना जी ठीक है प्लीज भी पोस्ट कर देना ठीक है पुझा जी मेरी बेटी का इड्मेशन हो गया बहुत बहुत शुक्रिया कॉंग्राचिलेशन्स पुझा बेटी डॉक्र दस्तूरी से केना है मेरा सोलू ठीक हो गया है हाँ ठीक है बिलकुल पुझा दीदी मेरे लिबरी से किताबे ले आना हाँ प्यारे देखते रह जाओगे ये लो फॉर्मला नमर 22 और फिर लड़की को प्यार में ब्लड़ी फूल बनाने के लिए रोज इस्तमाल कीजिए ताजे और खुजबुदार लंबे छोटे फूल ले लो दो फूल कर दो गरम गरम भूल और कहो डार्लिंग कूल कूल फिर इससे पहले के लड़की बस में चले जाओ इसको बस में कर लो और कहो उसे फुजा तुम बहुत कुबसूरत हो तुमारी खुबसूरत इस ये फूल भी शर्मा जाएंगे उपर वाई जब आसमा से जमीन पर देखता होगा तुम्हें कब और कि सक बनाया होगा ये ही सोचता होगा आई लव फूल, यू लव फूल, यू आर ब्यूटिफुल चल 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 ये लग तो कोई बोल सकता है यार इसमें सिखा गय रहा है तू मुझे देख कैसे बोलता हूँ मैं पूजा जी पूजा जी मैं इन फूलों के लिए आपको लाया हूँ जी उल्टा बोल रहा, उल्टा बोल रहा मैरा मतले मैं कि आप इन फूलों के तरफ देखिये, आपको शरण बाजाईगी मेरे फार्मोल के सत्यनाज करेगा तू मेरे मतलब है कि उपर वाला भी जब नीचे देखता होगा इन फूलों को किसने बनाया सोचता होगा पुझा जी आप भी फूल है ये भी फूल है I love fool you love fool and look at this fool this fool is so beautiful पुझा जी मैं यह नहीं कहना चाहरा था मैं तो यह कहना चाहरा था कि मेरा ना मर्जुन है आपके बताए भी ना अगर आपका कोई ना मता पता जान ले इसका मतलब वो आपको दिलो जान से चाहता है पुझा वैसे तो दिल रोज धड़कता है लेकिन तुम्हें देखकर मैंने जाना के धड़कन क्या होती है चाहत किसी कहते है तुम मेरे बार में कुछ भी समझो लेकिन मैंने तुम्हे अपनी जान मानदिया है आशे मेरी लिए तुम मेरी जान हो और मैं तुम्हे तुमसे मांगने आया हूं कहो मनजूर है? तुमारी इस खामोशी कुछ क्या समझो? हाँ? के ना पुझा? पुजा, चाया यार, तेरा फार्मूला फेलोग है, पार्मूला 22 फेलोग है, तो क्या हुआ, फार्मूला 44 है मेरे पास, मगर इसको मत छोडो, पकड़ो, पकड़ो, अरे पकड़ो, अरे पकड़ो चालाई, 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 चालाई दिल लेके गया चोर, पकड़ो, पकड़ो, मचाओ यारोशोर पकड़ो, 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 दिन लेके गया चो मचाओ या रोशो मैं थाने में जाओ, प्यारापट लिखाओ, कुछ समझ में ना आये गया वो किसे ओ पकड़ो, पकड़ो, दिन लेके गया चो मचाओ या रोशो पकड़ो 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 मखड़ो पकड़ो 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 मचाओ या रोशो मैं थाने में जाओ का रभट लिखाओ कुछ समझ में ना आए गया वो किस वो दिल लेके काया चोड मचाओ या रोशो अब आए यह लड़की तो जवाब नहीं देती दुंगी है क्या बत करता है मैं तो बोलतों गुंगी लड़की बहुत बेस्ट होती है वरना यह लड़कियां शादी के बाद इतना बोलती है कि आदमी बहरा हो जाता है अरे यार कमसे कम नफरत की निगास ऐसि देख लेती मुझे मैंने सँना यह नफरत मौब्बत की पहली सीडी होती है अरे प्यार को पाने के लिए मैसीडी क्या सीडी बंबाट दूँगा इतना लंबा दूगा कि दिल की FROM वाड़ोगा तुम। क्या उल्टा सुल्टा बोल रहा है यार। कम से कम दो चर गालियां दे जाती। गाली सुनने को तैयर हूं। शेवाई वा। ना ना यार मुझसे नहीं होगा यार। लीवा सुन्यों। मान जाओ मेरी बाथ। कट्टू। हुँँँँख अंदर कुसों नो कैसे गुसों। मैं वो सीरेजू कमपोड़सा मुझे डॉक्टर साव्स्तों तुरन मिल्ला है हाहहा लफड़ा है मैं जाओ कुत्ते के अपॉइन्मेंट तू सही है चल खेल, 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 खेल ओए बच्चा लोग, थोड़ी देर खेलना बन करो और मेरे कुट्टे का ध्यान रखो मैं अभी मंदिर से प्रशाद और गुर्द्वारा से खाना लेका आता हूँ यह मोटे का रोज काना डगे, अपना के मंद कर देते आज यह कुट्टे का कुछ करना पड़ेगा अरे बच्चे लोग, अगर मैं तुम लोग को दस रुका दू तो यह कुट्टा दस मिनेट के लिए दोगे क्या विस रुपे दो हमिसा के लिए ले जाओ अले, चोच वेट यहाँ, टेक देश्टी रुपीस, थैंक्यू, चोच वेट थेको डोडिम के बाद मेरोको फोन करो, कुट्रे का अलट का इसा है बटा नेक्स्ट जा, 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 ओके बबाबा, नेक्स्ट मैं बगर अपर्मेट के आ रहा हूँ, लेकिन यह मामला ज़रा सीरियस है इसको क्या प्रब्लम है? इसको हाट की प्रब्लम है, डोक्र साथ हाट का प्रब्लम कुट्रे को? यह तो एक दो नवा बाट है, इस लेकर आओ, जा लेकेंगा क्या हुआ हाँ, बैस बाबा, वैसा ओटा क्या है इसको? धड़काने बेचन रहती है, सासे बेकरार, रात को नीन नी आती, भूग भी नहीं लगती अर यह तो मामला सीरियोस लगता है, सोचता रहता है दिन बर कुछ ना कुछ, दूपा रहता है किसी के ख्यालों में, आज कली यह खोया-खोया रहने लगा है एक उट्र है के फिलोसफर? लवर है डोक्र साथ, भूग एसे प्यार की डोक्र साथ, मेरी यह बच्पन से, आके पिरी हुई है। जब मैं आपको देखता हूँ, अपको लगेगा मैं इन को देखता हूँ, फिलाल, मैं आपको देख रहा попробु अ Bachelor's I guess? कुछ मालूम नहीं पड़ता है मुझे लगता नफसाब यह कुट्रा अपनी याददाश खो बेटा है कुट्रा यादश खो बेटा है तभी तर मेरा होकर मुझे घुड़ता रहता है अरे बाफ रे मेरे लाइफ का 20 यह का एक्सपिरियंस में ऐसा कुट्रा पहला कभी नहीं आज कल इसे कुट्ई पाइदा काहना होते लॉट सांस देखो पूजा इस केस में तुम जयरे लिच्छा पी लेना इसका बाट अजीब केस लगता है मेरे इसक कुपरी में डेखना आटसाब रूमान से कुपरी में डॉट्टर साब रूमान से? अरे मजनु के आओला रे की कुट रहा है। I think the serious dog seriously has some serious disease which is spreading all over the world seriously and nobody is taking it seriously I seriously feel it is love What? Seriously? Huh? कहां गया मेरा कुटा? अपी माँ से मिने गया है अरे हराम खोरो, वह अना अधा श्रम का कुटा था उसकी माँ ही नही है तो बाप से मिलेगा होगा सीधी तया बता, कहां है मेरा कुटा? बढ़ा बढ़ा दो बढ़ा तू एक हम इसको आपरेशन के लिए डॉक्तर तस्तुरी के वहा लेकी करा आपरेशन? यह तो कुट्री है, कुट्रा नहीं है ऐसे कैसे? बजपर में तो कुटा था, कुटा से कुट्टी कैसे हो गया? यह मेरो को नहीं मालूम है, हमने कुछ भी नहीं है हमने हट भी नहीं रहा आपरेशन? सोजी यह आवाज जेटा ही यह काई को दूमिलाटी है? यह तो ऐसे दूमिलारी जैसे यह इसका साथी है साथी क्या बोला? मेरा मतले में कहिए तुमारी कुट्टी तो नहीं है हाँ, यह मेरी कुट्टी है तो मेरा कुट्टा कहा है यार? कौन सा कुट्टा? मेरा मतले में कहा हाँ हो सकता है केक शेकल के दो कुट्टे हो और मेले में खो गया हो मेले में खो गया खो गया हुआ हाए humor हाँ हाँ अभाग। है अभाग अभाग। अभाग टो बला, बाउ जाज़े बाउ दो अबढ़ा अप्टा करें जो आ। एंवा कि इसव दो कि इदगो पुजा कल से तुम डावा कहने में नी आने का क्यों ने ये चोक्रा रोजों नाव नाव कोच्टुआ लेकर आएंगा और मेरेको नाव नाव बिमरी सुनाएंगा इसलिए बोलता है, वो ऐसे चोक्रा है, अच्छा, हाँ? ओय मेरा देल चुराने वाजा, पीछे पीछे ये पूल है, तुम्हारे लिए मेरे लिए? तैंक्यू तिल लेके गया चोर, पक्ड़ो, पक्ड़ो, मचाओ यारोशोर, पक्ड़ो, पक्ड़ो, पक्ड़ो अलो, अरे पूजा तुम, क्या? मेरा इंतिजार कर रही हो, हाँ मैं मैं भी आया है, अम मैं वस यू उड़के आया है पूल ले जाओ, नहीं, क्या करूँ, डाइम डेबल ले जाओ, नहीं, बाथरूम, नहीं, जाड़ी, नहाले ताओ, नहाले ताओ, यार झाले जो थाओ झाले थाओ झाले ताओ झाले झाले कर दो कर दो कि आव पूजा मेरी जान suis जब तुम्हारा फून है न तुम्हें नूते हुआ है तुम्हें जानती हुआँ तुम मुझे ञान साभी ज्यादा जाते हुआ मैं तुम्हारी ज्यान हूँ जो लोग तुफान में डूपते हैं, उनका कोई दोश नहीं होता, लेकिन जो किनारे आके डूपते हैं, उनका अपना दोश होता है, और मैं डूपना नहीं चाहती, पुजा, अब मैंने जाना, धड़कन क्या होती है, चाहत किसे कहते है, सच कहूं तो, मैंने भी तुम्हे अ जाने जाना, मेरी जान मुद्ध जाने जाना मैं दीबाना, तुने मेरा कहना माना, धड़कन को बैचाना मेरी जान मुद्ध मेरा दिल आवारा बातल बन गया, तेरी आग का चल चाहत में है, पागल मेरी जान मुद्ध ची करता है मैं चिल लाओ, सारी दुनिया को बतलाओ, मिल गया मुझको दिल बर मेरी जान मुद्ध कोई देखे या ना देखे देख लही है धरती सारी देख रहा है अम्मर मेरे चानम पहले कभी देखी नहीं ऐसी कहीं दिवा नहीं इस प्यार को क्या ना दो पूछे मेरे दिल की लगी आशिक कहो अंजाना कहो आगल कहो परवाना कहो मजनों कहो मसताना कहो दिल बर कहो अफसाना कहो जैने जैना मेरे जैना तूने कैसा जादो डाला मुझको देख पापो कर डाला जूने दिल मत वाला मेरे जाना सोचा न था जाना न था चाहत में है इतना असर होने लगा बेचैन मैं होने लगी तू बेखबर मैं जानती हूँ जाने वफा ये हाल मेरा तूने किया दूरी ना होगी अब धर्मिया सासों ने सासों से कह दिया जाने जाना मेरे जाना मैं दिवाना धूने मेरा कहना माना धड़कन को वैचाना मेरे जानम मेरा दिल आबारा बातल बन गया तेरी आग तका चल चाहत में है पागल मेरे जानम जी करता है मैं चिलाओं सारे दुन्या को बदलाओं मिल गया मुझको दिल बर मेरे जारब कोई देखे या ना देखे देख रही है धक्ती सारी देख रहा है अम्मर मेरे जारब आने गष्राबों साराब है जाने देखे बंदलबूं की ते अर्जूर हाई आर्जली तुम यहां शिम्ला में क्या गर रही है तो इसमें इतने खेंगे में प्लिव दिव द्रबूब कर हो तो निधी शिंदा मैं तो यहां पूजहिं अच्छा में ऑनजली हैो Business अधी आओ इनके ओफिस में मैं सिर्फ इनके ओफिस का काम करें और बाकी सब कामों के लिए यू अचानक चलिया आती है अंजली भीवेवेशार ओ, सॉरी, समझ गी, इनके साथ में कोई ऐसी बात था अ, excuse me, Pooja, हमें थोड़ी देर के लिए अकेला छोड़ दो, please Pooja यहां से नहीं जाएगी, तुम यहां से जाओगी, समझी तुम? Sweetheart नए चाहने वाले मिल जाए तो इसका क्या मतलब है? पुराने चाहने वाले को भुला दिया जाए अंजली, तुम अपने हाथ से आगे बढ़ रही हो जब जगा इतनी रोमैंटिक हो, मौसम इतना फैंटास्टिक हो तो कोई भी चाहने वाला अपने प्यार की हदे तोड़कर आगे बढ़ जाता है तुम यहां से आती हो कि मैं? वेटा Okay, okay, sorry, sorry मैं तुम से बाद में बाद करूँ, bye, bye, Pooja, I'll call you later Pooja, मुझा जलत बसा बादा यह लड़की? मेरा विश्वासता कमजोर नहीं है काम हो जाएगा यह पंची शिमला के पाड़ियों से वापस नहीं जाएगा अर्चुन, जल्दी को रहने का प्लेन ठूट जाएगा बस जान, दो मिनट में हम लोग एरपोर्ट के राश्ते पर होंगे पुजा, जरा और करीब आओ न वो क्यूं? थोड़ी दर बाद हम दोनों के बीच लंबा फासला हो जाएगा इसलिए लो, करीब आ गई, अब क्या बात है, आज कुछ जएदे इनमेंटिक हो रहे है अजी यह तो मेरी शराफत है वरना आज कल के प्रेमी बिचड़ने के बाहने बहुत कुछ कर जाते है चुप पहारी राता है, नजर सामने रखो नजर चाहे सामने रखो, मगर ध्यान का रखो जो हर जगा तुम्हारा ही ख्याल ले आता है बजनु सहाब इतनी आशिकी ठीक नहीं क्या हो? क्योंकि अगर आप लॉट क्या हैं, और मैं यहां नहीं नहीं तो अइसा बजाग भी कभी मत करना तुमने ऐसे सोचा कैसे? मैं तो कभी खाबे मिनी सोचता कि तुम मुझ से अलग हो जाओगी सुना था ऐसी तड़ब जहां होती है असली चाहत वहीं होती है आज अपने आख से देख लिए कि अज़ ख dignity अजय कि अजय के लिए अजय को नहीं हुआ अजय की मैं यह वरे बना इना भजा बना बना उना बना एज הר Corey पूजा तुम तो बिलकुल उदासी हो गई इस तरह के हाथ से तो होते ही रहते हैं वो बात नहीं विच्छने का असास पहली बार हो रहा है मुझे पूजा तुम इस तरह रहोगी तो मैं फ्लैट में कैसे जाओंगा तुम्हारे दो गुंद आसू हजारों समंदर बन जाएंगे मेरे लिए अर्जुन तुम लोटके जल्दी आऊगे ना क्या पागल हो गया अरे मैं जा रहा हूं शाया दूसरी लड़की देखने के लिए हो सकता है भाईया भावी ने कोई तिसरी लड़की भी देख रही होगी अब बड़े ना भी नहीं बोल सकता है आया तो ठीक नहीं आया तो क नहीं सुखसके की अमने इससे कह दिया बस कही दिया मजाग करने के आरद मेरी अरे तुमको तो मालम मेरा प्रोगा मेराम क्या है यह से बंबबाई जाओंगा बंबाई से बिज्नस में करने के लिए लंड़न जाओंगा वहां से अच्छिय अफ़ तुम से शाधी करूँग तो पूजा ये जानी मेरा नाम आपका एड्रस बताने वाला दो दिलों को मिलाने वाला आपका बहुत आइसान है अरे नहीं है अगर ऐसी बात नहीं है तो एक आइसान आप कर दीजे मेरे पर अब अब अच्छन का काम से में तंग आ गया हूँ एक फिल्म बनाना चाहता हूं चारुखान, सल्मान खान, मितुंदा, अक्षे कुबार मेरे हाथ में हैं यहां तक अमिता बच्चन में मेरे हाथ में हैं यूँ फिल्म बना सकता हूँ बस फाइनेंस की ज़रुरत है एक दो करोड मिल जाये तो बस मेरी पट्री जा दिया जा थैंक्यू सर ओके थैंक्यू करते हैं दो करते हैं आप अग्यों प्रस्थान करें धन्यवाद प्रोड़ व्त्य थालना भी एक जिए निए प्रीज नाष भी को पांड स्वार प्रीजम पिर च्रीजम तर लेडिए हैं प्रीजम थे विए जेवर जान ने चेक्ट्राइब्चाई जार खी शुट्त करे देट्यू कि यू अच्छी है, इतना वक्त हो गया प्लान बनाते बनाते, मगर अब तक किसी भंदे की रसी उसकी करदन तक नहीं पहुची, वो शिमला से सही सलामत वापस आकर लंडन चला गया, एक बार फिर तुम्हारा हमला नाकाम्याब रहा है, नाकाम तो तुम भी रही जाने मन, अर्जुन को अपने जाल में फासने में, मैं बैड लक, ये गुड लक और बैड लक दिल को बहलाने वाले कमजोर खिलोने है, और मैं कोई बच्चा नहीं हूँ, दीमक, दीमक, खा अब एक नहीं चाल खेलेगे, नहीं चाल, नहीं शत्रण्ज, नया महरा नया महरा? पूजा, तुम पूजा को एक चिठी लिखोगी, जैसा मैं कहता हूँ, वैसे पूजा, मैं तुम्हें ये खत लिखने के लिए मजबूर हूँ, मैं और जुन की होने वाले बच्चे के माम हुँ अगर हाकिकत जाना चाते हो, तो फॉरान बंबे चलिया हूँ, अंचल पूरे सफर में ये तुमने मेरी सेवा, कोई अपना इस शेहर में नहीं हो, ये मेरा काड़, कभी मेरी कोई पहले उत्रों ना हमारे अपिचितर होगा हूँ, बैठी, बैठी, मुझे एक कार तक, कार जली से किसी को बुलाओ, इनकी तबहत भाद कराब है ये ये खुन की उल्टी कर रहे है, इनकी तबहत भाद खराब है, अप्लीज टॉक्टर का फोन करेए सरकार, शिम्ला की मचली के गले में काटप हस गया है, तडप रही है हमारे जाल में हाँ तो तडप में दो गुलाब बाई, जब तक वो तडपेगी नहीं तब तक हमारी बोली समझेगी कैसे जो हुकम सरकार का, लगता है हमारी चिठी का रिजल्ट निकलाया है हाँ, पुजा तो हमारे कबजे में आ गई है, अब रिजल्ट निकलेगा अर्जुन के भाई विजय नंदा का लगता है विजय नंदा के जीवन की रेखा बहुत छोटी है अहां, नंदा खांदान के सभी लोगों की जीवन रेखा है, बहुत लंबी है जाने मन लेकिन जब तक उनकी जीवन रेखा को मैं काट-काट कर छोटी नहीं करूँगा तब तक ये सारी जायदार, ये ये नंदा टूर्स, ये नंदा केमिकल्स, नंदा एविएशन ये सबका मालिक में कैसे बनूँगा जीवन रेखा छोटी होने में अब नंबर लगने वाला है विजय नंदा का उनके मर्डर का प्लान तो मनें ऐसे बनाया है कि वह क्या कहते है वह आहां, आबेल, मुझे मार चीर, तुम्हारे इतने सारे काम पेंड़ेंग है और तुम क्या बात है सागर कोई प्रॉब्लम नहीं सर, अपने अपने परस्नल प्रॉब्लम बता कराएं सागर तुम हमारे कंपनी के खास लॉयर ही नहीं फैमिली मेंबर की तरह हो रहने दीजिसे खाम का बात का बतंगर बन जाएगा कुछ नहीं होगा बताओ क्या बात है सागर विजय साब एक लड़की थी मैं उसे बहुत प्यार करता था लेकिन मैं शादी नहीं कर सका वह बहुत बड़ी सिंगर बनना चाहती थी और मैं और उसने मेरा साथ छोड़ दी लेकिन कई सालों बाद अचानक कल रात उससे मेरी मुलाकात हो गए कुछ नहीं बन सकी वह जिंद लगता है तुम अब भी उससे प्यार करते हो तो फिर क्या प्राब्लम है तुम आज ही जाकर उससे कह दो कि तुम उससे शादी करना चाहते हो लेकिन सर उसने इंकार कर दिया तो अरे वो इंकार करी नहीं सकती तुम जाकर उससे बुलाओ मैं तुम्हारी तरफ से बात करू लेकिन सर में उसको यहां लेया तो स्टाफ वाले ठीक है आज शाम साथ बजे उसे मेरे फार्माउस पर ले आओ मैं आपका हैसान जिल्दी आज शाम साथ बजे ओके हैंक तो मैं तुम्हें आज शाम को साथ बजे विजय नंदा की बीवी को फोन करना है समझी वेल्कम वेल्कम सागर आओ गुडिवनिंग सार यह है शबनम अलो शबनम यह हमारी कंपनी के मालिक विजय साब नहीं इस वाक्त मैं सिर्फ इनका दोस्त हूं पैठो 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 प्लीस सागर इफ यह डॉंट माइंड नहीं से कुछ यह सागर मेरे बहुत अच्छे दोस् हेलो लेकिन भीजे साहब मैं सागर जैसे मामूली आदमी की पत्नी बनकर बच्चे पैदा करने वाली मशीन बनके नहीं जी सकती लेकिन आज वो बहुत बड़ी पोजेशन पर है हमारे दिलों में सागर का क्या मुकाम है शैद तुम नहीं जानती वो विश्वास के कौन से म अंजल पर खड़ा है चाहिए तुम्हें उसका भी पता नहीं सागर से अच्छा जीवन साथी मिलना पारिश संभलते थेंक्यू आओ विजे साहब तरक्की तो आप लेकिया है तौलत और शोरत आपके पास है सागर क्या है आपका मामूली सा नौकर कितनी तरक्की कर लेगा आप चीपी तो नहीं सच पूछो तो आपको देखते ही आप पर मेरा दिल आ गया है यह कैसे बाते कर रहे हैं आप मेरी तरफ देखे मैं हसीन हूँ जवान हूँ खुबसूरत हूँ और आप पर अपना सब कुछ निचावर करने को तेयार हूँ प्लीज दूर हटो यह यह तुम्हें क्या हो गया है वहीं जो एक जवान लड़के को देखकर मुझे अकसर हो जाता है वारा जादो चल गया है मुझ पर चबन प्लीज रांट्रोल लासर बांच शबनाग अगलों चबनाग विखक़को म सब नहीं सब्याएं मदो ऐसे कोई बात नहीं है कुछ नहीं सुनना तो फिर हो क्यूं हमें इस्टाप कर लिए जबाइज परूंजा में क्या कर लिया करम ऑफ कर लिया कि तो इस दो अख जपका जोड़ है कि अगल और में ह। यह रहा ह। पर परीज इस अगय उसाग ये यह दो यह आए यह आए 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 झाल जगाँ आए है आए कि यह नहीं हो सकता मेरा बेटा नहीं मर सकता के दो कि यह जूट है निलेश सागर के दो कि यह सेट नहीं है मुझे भी विश्वास नहीं हो रहा है सेट जी लेकर यह सच है मेरी सब्सक्राइब की दौरत छिंग गई नहीं डारी लिए शेहर कर रही भिकारी हो गया यह कैसे हो गया सागर कैसे हो गया यह सेट जी मुझे विजय सहाब ने शाम को फामाउस पर बुलाया था इसका मतलब है कि भावीची ने जान पुछ के गोली नहीं चलाई लेकिन खुन तो हुआ है ना हाँ सागर लेकिन तुम चश्मदीत गवा हो इस बात के कि कतल नहीं हादसा हुआ है मैं गवाई देने के लिए बिल्कुल तयार हूँ भाई साब लेकिन सब जानते कि मैं आपके फैमिली का आदमी हूँ आपकी कमपनी का वकील हूँ आप मुझे बताईए सेट जी मेरी गवाई मानने के लिए कौन तयार होगा लेकिन मधू बेकसूर तो है ना ये खबर किसी मैगजीन या अखबार में चपनी नहीं चाहिए प्रेस वालों को तो मैं समाल लूँगा भाई साब लेकिन कानू मुश्किल है बहुत मुश्किल है सेड़ जी ये भवर में फसी कष्टी को भला कैसे बचाया जाता है सागर दौलत की चपू से आज दुन्या में हर भवर शांत हो सकता है प्लीज सागर तुमसे जो कुछ भी हो करो देखिए सेड़ जी में वादा तो नहीं करता लेकिन मैं कोशिश ज़रूर करूंगा दौलत के सहारे ये कश्टी को भवर से बाहर निकाले की कोशिश में के दूपते को तीनके का सहारा काफी होता है ठीक है दौलत के सहारे में ऐसी गेम खेलूंगा कि हुकम के तीनों एकके हमारे पास ही रहा है अजया मुझे बचालों यहां से बचाने के लिए तो बहुत सारे पैसे चाहिए कि जान नहीं चाहिए मुझे किसी के खून का इल्जाम तुमारे सर पे डाल कर तुमारी जिंदगी के आठ दस साल जेल के लिए चाहिए दोगी दूगी मुझे बच्छा लेजिए मैं अपने जाता के दूगी मैं अपने जाता के लिए नंदा के खून के जुर्म में इसको फासी लगेगी तो लैला के गम में मजनू भी खुदकुशी कर लेगा वो क्या कहते हैं एक पीर दोशी का दो को वो अ जै चोौडै सबना है कै को सबनार के आच तुनी तुलेगा इस तो बागे गाम मुछोडै घंज सुने हम पीर दूतेली हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 हु सागर साब सागर साब वो लड़की को ती चुभीजा से मिलने फार्म पर आई थी अरजन साब मैंने बड़ी मुश्किल से इस मर्डर के इसको वो क्या कहते है रफा दफा कर दिया है बहुत सारा पैसा देकर उस लड़की को भी विदेश भेट दिया अब आप गड़े अंधेरे में रोशनी पैदा करना तो बड़ी अच्छी बात है अर्जुन साब लेकिन यह मत भुलिए यह खून भावी जी के हाथों हुआ और मैंने कानूनी दायरे में रहकर बड़ी मुश्किल से उन्हें कानून से बचाया और आपने फसाना चाहते हैं देखिए अर्ज मुझे साब की कुर्सी की जिम्मेदारी भी तो आपको समाल नहीं है भूल जाएगे प्लीज प्लीज पूचा जेल हुए पूचा ने आथ मत द्या करने की कोशिश की है आपको रस्ते में पताता हूं कहां आपसे बहुत बड़ी भूल होगी अरजुन साब मैंने आपका नमक है मैं आपका दुश्मन कैसे बन सकता हूं जाने जाने इंसान से भूल हो जाती है और वो भूल आपकर चुके है यह पेपर पढ़िए हुआ है यह तो वही है जो विजय भीया की खुण में कोई खुण निंगी आप लोगोंने जानब हो उसके फथाया उसे पर ये बात भाबी जी निलेशि निनदा सब भी जानते लेकिन कानून की नदे… दूर नहीं जो कि आप लोगों ने मेरी जिंदगी में आग लगाई है सदा उसे नहीं मुझे मिली है मुझे मैं समझा नहीं आप क्या मोजें पूजा मेरी जान है मेरी जिंदगी है लंदा परिवार के होने वाली बहु है वो तुम्हारा मतलब हो जी हाँ और इसलिए आपको अपने साथ लिए जारा हूं मैं और परमिशन के लिए अपने साथ लिए जारा हूं मैं आपको समझा सारी फोर्मेल्सीज पूरी हो चुकी है अब आप जा के पूजा से मिल सकते हैं थैक्स चलिए सागर साप्मों पुचा सरके ले में लाचा ताओ, लेजिए! लेजिए, हाँ, पुचा, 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 पुचा तो मारी जिंदेगी पर मेरा भी ताग है, फिर तुम्हें खुदकोशी करने की कोशिश क्योंकि और क्या करती तक्दीर ने मुझे ऐसे मुश्किल में दांग दिया कि न मैं तुम्हारे लाइक रही और असे लेकिन ये सब हुआ कैसे एक दिन मुझे तुम्हारे नाम से जुड़ा हुआ अंजली का लिखा हुआ एक खत मिला अंजली क्या लेखा था उसने उसने लिखा था कि मैं तुम्हारे सिदिक से दूर चली जाओं क्योंकि वो तुम्हारे बच्चे की मां बनने वाली यह यकिन तो मुझे भी नहीं हुआ था, लेकिन अर्चू, जो करीब होता उस उखोने का डर भी ज्यादा होता है और वही डर मुझे बंबय किछलाया बेट मुझे लोग किसे बचा लीजिए, मैं आपके लिए कुछ भी कर सकते हूँ आपने जान बिदे दोगे, प्लीज, जान नहीं चाहिए किसी के खून का इल्जाम तुम्हारे सर पे डाल कर, तुम्हारी जिंदगी के आठ दस साथ जेल के लिए चाहिए, होगी हाँ, हाँ, कुछ भी, सब कुछ बंजूरे मुझे, बारे लोगस बचा लीजी मुझे प्ली उसने मुझे, जेल के बदले उस नर्फ से निकाल दिया, मैं खुश हुई लेकिन जब मैं यहाँ पहुची तो मुझे ख्याल आया, कि मैं अपने इज़त के बदले अपने हाप को घेर भी रख चुकी हुई पुजा, वक्त और हालात ने हमें लाकर किस मोड पर खड़ा कर दिये तुम्हारे जिन हाथों को मैं महंदी की लाली देना चाहता था वही हाथ मेरे भाई की खोन के छूटे इल्जाम से रंगे हुए तुम्हारा भाई? हाँ मुझा, जाने अंजाने जो कुछ भी तुम्हारे साथ हुआ है वह मेरी घर की इज़त बचाने के लिए हुआ है लेकि मैं किसी भी हाल में तुम्हें ये सजब भुकत नहीं दूगा मैं आज भी तुमसे प्यार करता हूँ और तुम ही इसे शादी करना चाहता हूँ मुकात, अंजली अंजली ने तुम्हें ऐसा खत के लिखा इसका जवाब तुम्हें उसी से ले लूगा मगर तु यहां पर तुम्हारा आत्मत्या करने की कुशिश नहीं करोगी क्योंकि शायद यहां पर तुम्हें कोई बचा भी ले मगर भार मुझे रोकने वाला कोई नहीं हुए हाजु उची उची दीवारों में हम घुट घुट के मर जाएंगे तुमने जो ऐसा जान किया हम किसको जान बुलाएंगे मुझे उची दीवारों में हम घुट घुट के मर जाएंगे तुमने जो ऐसा जान किया हम किसको जान बुलाएंगे किसको जान बुलाएंगे मेरी जान किसको जान बुलाएंगे किसको जान बुलाएंगे तुमने जो एता जान बुलाएंगे किसको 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 जान बुलाएंगे तुझे यह नौकरी दिलाई थी, यह भूल गई कि मेरी वज़े से तुझे यह फैमिली मेंबर की तरह रखा गया था, जिस धाली में खाती है उसी में छेद करती है, आउट, आउट, दुबारे यहाँ देखा तो जानने ने मुटरी, अंजली को निकाल देने से मेरी प्राइ पूजा को जिल से भार निकाला है, लेकिन सर आदालत में पूजा अपना जुर्म कबोल कर चुकी है, सारी कानूनी कारवाई भी हो चुकी है, तो फिर से कराईए कानूनी कारवाई, बता लिजे सारे काखजात, जला दीजे उसके बयान को, चाहे उसके लिए कोई भी किमत कारी पड़े, क्योंकि पूजा के जिन्देगी से बढ़कर मेरे लिए इस दुनिया में कोई चीज नहीं, परजुन साथ, एक हाथ आग से निकालोगे तो दूसरा जल जाएगा, पूजा को बचाओगे तो भावी जी का बचना मुश्किल हो जाएगा, पैसला जो आप करें सथ, भावी या पूजा, क्योंकि खून तो भावी जी के हाथों से हुआ है, न? भावी भी कोई आज नहीं आने चाहिए, नंदा परिवार पर कोई कीचरुशाला नहीं जाना चाहिए, वैसे भी पापा दिल के मरीज हैं, पता नहीं वो इस सदमा परताश कर पाएंगे या नहीं? अर्जुन صاحب, पुजा को कानूनी तरीके से बाहर निकलन तो इस इंपॉसिबल मुम्किन नहीं हाहाँ अगर पुजा को जेल से भगाकर ले जाय जाय तो वैसे हैं, इंपॉसिबल भिलकुल बे बुनियाद बात है इसॉन पॉसिबल, ए पॉसिबल है अर्जुन को ऐसा गयर कानूनी काम करने की राय दे रहे हो मैंने कोई राय नहीं दियो डॉक्टर साब यह अर्जुन को अपना फैसला है तो फिर समझाओ ऐसे किसका अंजाम क्या होगा मेरा अंजाम चाहे कुछ भी हो मगर पूजा की जिंदगी का अंजाम जेल की चार दिव सबूत बाजो है समाल लेंगे बिजनस बात बिजनस की नहीं है बेटे मैं भी तेरे बगर जिंदा नहीं रह सकता एक तूही तो रह गया क्यों मेरे मरने के बाद मेरी चिता को आग लगाएगा पापा पापा आपको कुछ दो लेकिन पापा अगर मैंने पूजा को जेल से माथखा नहीं नहीं निकला तो दोबार आत्मत्या करने की कोशिश करेगी और अगर वो मर गई पापा तो मैं बीजी नहीं परिवा प्रयों कि मुझ बैक हुशन को बचा ले लेन दो पापा उस बिचाले ने किसी का क्या भीगाळा क मैं हूँ कुणेगार मैं हूं मैंने इ पापा जी आप मुझे कानुन की हमाले कर देजिए अऐ भावी पुझे एक नजजिंदगी मिल जाएगी में भावी मैं अपनी माबबत पर तुभारी जीओं के बले नहीं चालाओगा पुझा को जील से भागा कर ले जांगा लेकिन, बेटे, अगर यही एक रास्ता है, जिससे बहू भी बच जाएगी, और तेरी पुजा भी मिल जाएगी, तो चर, मुकदर के ये फैसला भी मुझे मन्जूर है, भापा, भापा. सत्रा तारीक को हमारे प्लाइन के मुताबिक, तुम पुजा को जेल से भगा कर ले जाओ, और दुसरे दिन शाम को पांच बजे तक अपने आपको पुलिस की नजरों से बचाए रखना, और ठीक पांच बजे, पानी के जास के जरीए, तुम हिंदुस्तान छोड़ के चले ज पुजा, मेरी बात ध्यान से सुनो, यहां से निकलने का सारा बंदबस हो चुका है, सत्रतारीक को जेल में आग लगेगी, और मैं खुद तुम्हें यहां से ले जागा झाल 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 को झाल हम झालो झाल झाल ए! बभलो किआवा, घड़ो एक रही ओे गवा है जालो घटिए ओे गवा है कर्णा प्रपको! कर दूएफे दूएफे लुस कर रë Caitlin कर दूए पुराए पोज़ आ कि अज़ आचिपर आचिए हुआ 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 है कि इसे कहते हैं अपनी मौत का सामा निकठा करना लेकिन अपना प्लान कामियाब होने के लिए किसी तहां इन दोनों को कल तक पुलीस के हाथों पकड़े जाने से बचे रहना हो ताकि कल हम उसे जहाज पर मार कर मचलियों का चारा बना सकें वो क्या कहते हैं इधर कुआ उधर खाई बीच में लटके अर्जुन भाई हुआ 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 झाई दुनिया भूला के बाहों में आके लग जा गले जाने मन सासे है मेरी खुश्बू की प्यासी चन्दन है तेरा बदन ये दिल मेरा जुम के कह रहा दुनिया भूला के बाहों में आके लग जा गले जाने मन सासे है मेरी खुश्बू की प्यासी चन्दन है तेरा बदन जादू है जादू है मौसम का जादू है पागल से होने लगे है आखों में आखों में सपनों के सपनों के बाजिती रोने लगे पदली फिजाएं चन्चल हावाएं खिलने लगा है जमन सासे है मेरी खुश्बू की प्यासी चन्दन है तेरा बदन जादू है जादू है जादू है चन्चस्ता है ना कोई पहरा है ना कोई बन्हर है दुनिया ये कितनी हशी है हाँ, खुश्यों के मिले हैं, यादों के रेले हैं, अपनी तो जन्नत यही है होंगे जो लाना, हम दो जीवाने, ऐसा है अपना मिलन सासे है मेरी, खुश्बू की प्यासी, चन्दन है तेरा बदन दे दिल मेरा छुमके दहे रहा, आ संजरा प्यार की ये दास था सासे है मेरी, खुश्बू की प्यासी, चन्दन है तेरा बदन आप लोगों के मताबिक जेल से सिर्फ एक लड़की भागी, जी सर, उससे जेल में मिलने कौन-कौन आता था? अर्जुन नंदा, और हाँ एक बार मिस्टर नंदा और उनकी बहु मधू भी उससे मिलने आये थे, लेकिन मिस्टर नंदा के बेटे विजय के कतल के जुर्ब में पूजा जेल में मिलने आना, मिस्टर पांडे, तुम इस केस का चार्ज लो, मगर ख्याल रखना कि मिस्टर नंदा शेहर के बहुत बड़े आद भी है, इसलिए बिना किसी सबूत के, आप फिकर मत दीजिए से, मैं आज सही उनका टेलफॉन टैप करूँ हेलो, हाँ मैं बोल रहा हूँ, अर्जुन, सर अर्चन का कौन, कहां से बोल रहे हो तुम, यलो गेट से, ठीक दस मिनट बाद एक बोट में बठाकर, हमें जहाज तक ले जाए जाएगा, दस मिनट, बूव, बूव, क्विक रे, सांतर जी, क्विक चली, दो तिन में विदे लेकर, यलो गेट पहुचो, क्विक, तुम हमारी फिकर मत करो, अपना और पूजा का ख्याल रखना, अच्छा बाभी, और, अच्छा बाभी, मेरा वक्त हो गया, अच्छा, यलो गेट किस तरफ है? फी सिर्क, वाज अटां क सुआएSm click it, सबाभी, पलाओन। पुछ पूर निकल गया, जबड़ जब तु पुछ तुछ हलो, कप्टनु, ज़ेक खोवर तुछ उस जहाज को फोरन वापस दुड़ागी इसमें एक मुझ्रिब है या अलो ओके कंट्रोल ओके जहाज को वापिस लो तुम लोग उस जहाज पर निशाना लगा कर रखो बॉस ने कहा था ये पुलिस के हाथों नहीं लगना चाहिए औरे त strengths कर ऺईुपषए के कि वहाज उस फच्ले कि एाण्ग ज走ि एाण्गे कि तुमना जखएएए उससक्याय कोई आतू 맛 हम शोसक्त था पर खिया कि रख़ू आ उता है किया कि वग्या . . . . . एक! यारीस्! बाओको पुछत! याँद!!! ओराओd! जरीग! याँद! कि यरिफ पर जुटीर तुर्ज और यूर प्झा युटी सथ जुटी बसक्ति परिफद के परिप्टार युटी इंट क्या मगर पुलीस की नजर तुम लोगों पर तो नहीं पड़ी न खीक है बेचे पुलीस की आंगों में धूल जोखना इतना असा नहीं है और तुम पूड़ा से जाके जेल में मिलते भी रहो वो लोग तराश करने की यहां यहां रुको धर्वाद मत खोलना पुलीस देखा आगे ने पुलीस अब दापके छुप जाओ करीं जाओ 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 अगर वो पुलीस के हाथ लग गया तो जिन्दा बच जाएगा मतलब हमारे प्लैन की मौत वो जहाओ तो हमने रुखवा दिया लेकिर वो वहां नहीं मिला इसका मतलब यही हुआ कि वो यहां है I'm sorry मुझे आपके घर की तलाशी लेनी पड़ेगी के वां हुआ कर्षार भोगवाँ कर दूर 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 यहां कोई नहीं है तर अंदर तो कोई नहीं है चलो लेट्स गो हूँ हुँ कर दो कर दो कर दो कर दो कि एक्सक्यूज मी इंस्पेक्टर एस नंदा साब जैसे इजदार आदमी के घर तलाश ही लेने की वजए मैं जान सकता हूं हमें शक है अरजुन आपूजा यहीं कहीं चिपव हो हैं सर्च वरंट है आपके पास जी नहीं आज संदे आप जानते हैं कि बगेर सर्च वरंट के तलाश ही लेने के जुर्म में मैं आपको नौकरीजर सस्पेंट करवा सकता हूं यहां आप सारी लेकिन लोके यह मेरा कार्ड है आम एडवोकेट मिस्टो शीवास्तर मैं आपके भले के लिए कह रहा हूं वर्नों कहते हैं कि कहीं लेने के देने ने पड़ जाए आईये मैं आपको गेट तक छोड़ देता हूं आई है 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 इस्पेकर साब आप तलाशी लेने के लिए कभी भी आ सकते लेकिन वारंट के साथ प्लीज सागर साब आज आपने मुझे बचा लिया आपका नमक खाय सर हक तो जताना पड़ेगा ने ऐसे निए एक दिनी कर ज़रूर चुकाओंगा मैं आपका अच्छा पामा मैं चलता हूं चलो पूजा रहे हैं ऐसी जगह जहापर पुलीस ना पहुच सके ऐसी कौन सी जगह जहा मैं आप जा रहे हैं वो मैं भावी को फोन करके बता दूगा चलो पूजा ठैरो मैं जाके देख लूँ के प्लीस है की नहीं आप जाओ मैंने तुमेनी अरजुन साथ अपने आपको बचाया है तुम जेल चले जाते तो मेरा प्लान कहां जाता मैं तु उसी मिसाल पर चल रहा हूँ कहते हैं कि हाथी के दाथ दिखाने के और होते हैं और खाने के और होते हैं कि जोनि भाई मुझे आपसे कुछ जुरूरी बाते करनी है। मैं जॉनि नहीं आपने मुझे जाना नहीं पैचाना नहीं मैं हूं मस्टकलंदर कभी बाहर कभी अंदर गित्ता हूं पलंबर आपका लग गया है रॉंग नंबर। आप लोग यहां जॉनी भाई आप यहां तो फिर यह वो मोनी होगा मेरा हम शकल एक साथ देखोगे तो कहोगे तुम सा नहीं देखा मुझे फिल्मों का पुडूसर बनना है और उसे गीत कार वैसे आपने मुझे फिल्म बनाने के लिए फैनन्स देने का वादा किया था वही निवाने आया हो क्या वह वादा तो मैं पूरा करूंगा ही लेकिन इस वक थमारे बीचे पुलीस लगे हुई है वह पुलीस से बचने के लिए तुम यहां रहने आगे हो एक मिनिट एक मिनिट क्यों क्या हुआ मैं इस मामले में मेरे भाजियों से पूछना बहुत जरूरी है अभी आया सुबा सुबा जब ककड़ी खाऊं भाजी वाली लड़की हाई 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 दिल मेरा बोले हलो हाव यू आरे कुन है तू वह जॉनी भाई आपको आंदर ढूंड रहे मेरे ख्याल से अच्छा जॉनी जी परदेशी परदेशी जाना नहीं जाना नहीं अब वहां नहीं उसका मरे में टाफल में वह तॉनी होगा यह जॉनी यह मौनी में हूँ टानी आपके GUY Θट हैरान है परेशान है वह इसलिए कि हम एक ही शकल के तीन इनसान है मगर भय सज्जान का किस में मान का कदरदान का नाम क्या है पैस या है अर्मान क्या है, डिमांड क्या है, टेक मिनिट, यहाँ यह इनके डिमांड है कुछ दिनों के लिए हम इन दोनों को अपने घर में चुपा लें, क्यों, क्या दोनों स्भगलिन कमाल है, क्या यह बम यह हत्यार है ये दोनों पुलिस से भागे हुए हैं उनिस से? अर जुन इस शहर के बहुत बड़े करोड़ पती के बेठे ही आद हम इनको साहरा देंगे तो कल ये हमको फाइनस देंगे मेरे को पूडूसर, तेरे को मेजी देक्टर और तेरे को लिरिक्स रैटर बना देंगे हुआ है रही के जुए पाइन कृषते होो के वाइन से रखाले का गोड़िया है अज से मेरा उफिल भाओनोका अनस अनस दोन हुए उंपलेजिया मलट totally – you must know और हम तुमहारे छं चंचे हुआ कि ने पएंज पराहरे सुन के इसमनी generic नहीं में बाबुझी को गुड नाट बोलने जा रहा हूं ठीक है घुड नाइट करष फ॔रण जाकर शूजा अच्छा बाबी जी ढृए बपोजी है है यह सोरी बाबुजी că towards me a ज तो इसके बाद जाके सोजा अच्छा बाबु जी गुन नाइट बाबु जी गुन नाइट जी गुन नाइट जी गुन नाइट देखो हालात के साथ जो चाल बदलेना वही अच्छा खिलाडी होता है यकीन मानों अर्जून की लाश देखकर यह बुड़ा जरूर मुर जाएगा और फिर यह सारी दौलत पर साथ बनकर बैढ़ जाएगा इसागर्श्री वास्त कि बिस्नेस पर दस्तकत होंगे तुम्हारे और राज करेंगे हम हालो पुली स्टेशन सागर्श्री वास्तव आज दिन के साथ यह तो बिलकुल वैसाई हो गया वह कहते हैं कि साप को कितना भी दूद पिला वो डस्ता उसी को है जो दूद पिलाता है सजा सजा घवा और सबूत जैसी दो बैसाकियों की महताज होती है सेट जी और हम तो बैसाकिया ही तोड़ देते कि मरने से पहले एक और राज की बाद भी जान लो सेट जी और फिर स्वर्ग में बैठके पच्टा आते रहें इसे जानते हो ये भी शामिल है हमारी साजिश में सफेद साडी में लिप्टी हुई ये पवित्रता की मुरत तुमारे बेटे विजे के खून के दाग इसके दामन में भी छिपे हुए हैं इसके तुम दोनों के सदाए मौट निलबाके रहूंगा मैं चिल्ला ये मत आपकी सहत के लिए अच्छा नहीं है लेकिन आप भी क्या करें वो कहते न कि चराग जब बूझने को आता है तो उसकी लोग ज्यादा फड़ फड़ाने लगती है और थे हुआ है चारप फड़ फड़ जब रख़ फड़े है तो जब है तो आफ़े हुआ है याँ अर्जुन कहां दारो? बाप की चिता को बेटा ही आग देता है चाली भाई अर्जुन की बादकीतर मैं, की है की देता है जो शेता है जाई क kita लुका झालगा एक लुका्जा पीजा बमोरे एक। आप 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 कि अप आप आप पुझेश की नहीं है बड़ी मैं भी तेरे वकित जिंदा नहीं रह सकता इक तो ही तो रह गया जो मेरे मरने के बाद मेरी चिता को आग लगाए गा पीज़ा करो पीज़ा करो उज़ा पीज़ा करो उज़ा आप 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 अब तरहा हम जिन्दा ना रह पाएंगे तो मने जो ऐसा जान किया हम किसको जान बुलाएंगे हम किसको जान बुलाएंगे हम किसको जान बुलाएंगे कि अधिक लेकिन मेरे कपड़े कहा है मेरे पैंट शिर्ट रुमाल बगेरे अरे शादी करने के बाद अगर ये सब कुछ काम मुझे करना पड़े तो शादी करने का फाइदा क्या हुआ डाले थोल बाले मेरे ङारे इस कहा हुआकिन काम माड़े ये तोर शाले के बादा बाले के दोले जादी आले एंगरे तोर मैंट आ हाँ क्षादा हुआ रहाई पर फफोर खोर हुआ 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 है हुआ है अजः वाक तो अजब में अजब में आवरिओ ओर यावरिण अजब बड़ी बाभी मैं हूँ अर्जुन बाभी बाभी मैं हूँ अर्जुन बाभी क्या हो गया तुम्हें कि अर्जुन बाभी मैं हुँ अर्जुन पुछना चाहता हूं पूछो पुछो पापा के मत होई आप का थी मैं मैं यही थी लेकिन लेकिन जब मैं उनकी कमरे में गई तुम्हें यह तो बिल्कुल वैसा ही हो गया वो कहते है कि साप को कितना भी दूद पिला वो डस्ता उसी को है जो दूद पिलाता है मेरे हसते खेरते खड़को उजाडने वाले मेरे बेटे अर्जुन को मुझरिम बनाने वाले खारून के हवारे कर दूँगा मैं तुझे सदाय मौत दिल्वाऊंगा मैं तुझे सजा सजा गवा और सुबूत जैसी दो बैसाक्यों की मौताज होती है सेट जी और हम तो बैसाखिया ही तोड़ देते हैं मरने से पहले एक और राज की बात भी जान लो सेट अब फिर स्वर्ग में बैठके पच्टा थे किसे जानते हो यह भी शामिल है हमारी साजिश में अब फिर स्वर्ग में बेड़ के पछटा आदे रहे हैं किसे जानते हो यह भी शामिल है हमारी साज़िश में यह तुने कब और कैसे रिकॉर्ड किया, थік सागार शिरवास्त यह यह सुरा तुमने बाबुजी की मौत दिल के दोरे से नहीं हुई थी उनका कतल हुआ था और कातिल सागर है सागर जिसमें अपने भाई समझत तरहां सागर ने खूल किया सागर ऐसे कर सकता है मैं यह सोच भी नहीं सकते हैं सागर ने पापा जिसमें आपा जिए चानल ने भाई, तुम अपला क्या लोगा को तुम अपले तुम आपला क्या रोगा है मैं सागर को लए चलूगा है इवर जए़ पॉर धॉर, छो ऑाई जए पॉरो दो आई वो जए कराल पूजा, पूजा, पापा को दिल के दोरा नहीं पड़ा था, उनकी हत्या हुई थी हत्या, और तेरा कौने मालू मैं, यह सागर अपना सागर, क्या, शिमला में कार का हाथ था, शिप पर हमला और तुम्हारा जेल जाना, इन तीनों के बीचे सागर कही हाथ था, मैं उस हराम तुम लोगों पर लगे जुर्म का निशान धुलने सकते हैं, थानी दिमाग से सोच, अर्जुन, ताकि सही मुझरमों को फांसे की फंदे तक पहुचाए जा सके, तुम ठीक है रही है, पूजा, सागर ना अगर मेरे पापा को धोके से मारा है, तो मुझे भी उसका तिल तक पहुचना चाहता हूँ, काति, क्या बात कर रहे हैं, नंदा साबको तो हाट एटिक हुआ था, उनका कतल हुआ था, ये क्या कह रहे हो तुम, एक सच्चाही, एक इत्हास, जो मेरे पापा के पीट में छुड़ा भौक कर, उनके खून से लिखा गया था, जिसे मैं पढ़ चुका हूँ, सागर साब, कमाल हो गया, बहुत बुरा हो गया, अरजुन साब, नंदा साब तो भगवान जैसे आदवी थी, उनका कतल किस ने किया होगा, मैं उस बेदर्द वहशी तरिंदे की करदन तक पहुच चुका हूँ, ये सबलीजे कि उसकी मौत और जिंद पुलिस मेरे पीचल लगे हुई है, और काचिल का पता लगाने के लिए मैं जो कुझे कर रहा चाता हूँ, मैं कर रही सकता, इसलिए, इसलिए मुझे आपके मुदद के जरूरत है, कई आप इने मदद करेंगे, मैं बिलकुल करूँगा, आपका नमक खाया, आपके लिए खुन बहाने को बिलकुल जाओ, जान, जान चाहिए मुझे आपकी, आप जान देंगे मेरे लिए, मैंने, हाँ, हाँ, दुंगा मैं, क्यों नहीं दुंगा, दुंगा, मुझे आपसे यही उम्मीद थी सागर साब, इस खेल में आपका है मिस्सा होना बहुत जरूरी है, वरना एक खेल धूर रह रह जाएगा, अच्छा सागर साब मैं चलता हूँ, जो कुछ भी मुझे पता लगेगा, मैं सबसे पहले आपको पता हूँगा, ठीक है सागर साब, मैं चलता हूँआ है, हाँ, हमाल के जना प्लिज. अलो? हुआ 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 हमारा नाटक कामियाबरा चुहा बिल से निकल चुका है अपने साथ ही उसे मिलने जा रहा है पास्टर्ड हुआ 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 ह हुआ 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 तर रहा हुआ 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 प्टुर्ल यरोगू, मेब याया हुआ है कि अब कि अब चट पटा रही हो हम आफिसमें अच्छा ना टकिया था तुम्हें और सागर ने मेरे विश्वास को बनाया रखने के लिए लेकिन आज मैं जानता हूं तो इसे चार दिवारी में हैं जहां से तुने और अंजली ने अपने बुरे मंसुबों की हवा तक को खबर ना होने दी अरे अर्जुन साब आप आप ने क्यों तकलिफ की आप कहते हैं में वहां आ जाता हूं अब और ना टक मत कर नमाख अराम तेरे चरे से लकाव उतर चुका है समझा तू अर्जुन साब लगता है सेट जी की मौत के बाद आपके दिमाद का संतूलन कुछ वरना आप मुझे गदार कायर नमक कराम सादर सिता आज इनके साथ यह तो बिल्कुल वैसाई हो गया वो कहते हैं न कि साथ अब इस बात का फैसला तुम ही करो सादर क्या अपने आपको कानून के हवाले कर देना चाहते हो या मेरे हाथों मरना चाहते हो मरने की बात कर रहे हो मरने के सफर पर तुम निकले हो जी जाजी आप जी जाजी अरे हमने तो कभी किसी की साथ रिष्टा जोड़ा ही नहीं सिवाए दौलत के तुम्हारी बहन यानि की मेरी पत्नी नंदा फैमली की तुजोड़ी खोड़ने के लिए एक सुनेरी सी चावी थी बस और वो भी कमबक्त अपने बाप के घर से एक पैसा लाने के लिए तयार नहीं थी कि सुनेरी चावी को जंग लग किया एक दिन गला गोट कर मार डाला उसे हुआ कि नहीं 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 आहिस्ता कि अरजुन साब आपने अपने घर में छुपे हुए नाग को तो देख लिया अब आस्तिन में छिपी हुई नागीन को भी थे अबढ़ो तो भापी तुमने अरजून माना कि तू अरजून है लेकिन अभी मन्यू की तरह तू हमारे चक्रव्यू में फस चुका जब कश्टी भवर में फस जाती है न डूब जाती है और तुमारी कश्टी में तो दो दो सुराख है एक जीजा जी एक भाबी जी हुआर हुआर है एक न दोड़ जीजाती है。 भाव! तुमने ठीक रहता सागर मैं अभी मन्यूनी आरजुन आरजुन बाजी पलट चुकी है आरजुन साब बाजी जीतने के लिए राजा को सिर्फ प्यादे की नहीं थी कभी-कभी रानी की भी कुर्बानी देनी पड़ती है आर रालीग आर यूफ आराजुन ऑजुन आरजुन आरलीग राजुन इंसपक्टर आरजुन बागा आरजुन आफिए में पाज़ दोच्छ। लग झाल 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 नकैनकैनी झाता सकत sneeze! बजसा सकता है! बतका मेघा भीयुद्या थड़ chiरा हां! जब जो! आज जो आज़ आज़ इचाम आर्ज़। नहीं मर सकता। प्रत्वाइज। नहीं मर सकता। आर्ज़। आर्ज़। क्या बात है, आज हमारी बना हुई कानी खतम हो गई। अब सारे कागजाद और चेक्स पर आप साइन करेंगी और हम राज करेंगे बगवान नंदा फेमिली की आत्माओं को शांती दे जिन उन्हें सिर्फ हमारे लिए इस धर्ती पर जनम लिया था इतनी मैनत के बाद उन्होंने इतनी बड़ी बड़ी कंपनिया बनाएं इतने कि हर जनम में मुझे ऐसा ही मालिक देना ताकि मेरा जीवन सफल हो जाए मेरा जीवन में सवल कर दो मैं लूट गया मैं बर्बाध हो गया हूं क्या है बाई कॉन हो तो कुछ वस्त पूछिए हैं अर्जून मेरा यार था मेरा दोस्ता अरे सत्यानास उनका जिंकी वेसे मेरा मेरा दोस मारा गया मैं ठीक बूल रहाओ, नी अरे उन लोगों को मगर मच के साइस के क्वेपड़े जिनकी वह ते मेरा अरजुन मारा गया है है न, मैं सही बोलो ना अ हाँ वो तब लंगडे लूले होकर अपाइज होकर सिग्नल में भीक मांगते भीरे जिनको ऐसे मेरा दोस्त बर गया है और मैं उन्हें भीक भीने दूँ मैं गलत तो नहीं बोलो ने सर हाँ लेकिन अरजुन को तो पुलीस ने गोली अरे पुलीस हो या विलन मेरे सामने आये न तो उस तरह से सर के बाल करके टकला कर दूँगा कपड़े फार के नंगर कर दूगा मैं चूँ भाई लोग मैं सही बोलो ना हाँ देखो तुम बहुत जजबाती हो सरा शांत रहो देखिए अप इस वक्ति यां से चले जाएए प्लीस कई और आपको अरजुन की आत्मा की शांटी की लिए मेरे साथ देना होगा मेरे फिल्म बनाने में आपको साथ देना होगा आप क्या चाहते पचास लाग रुपई क्या है पचास लाक पचास लाक जिया हम आपको जानते तक नहीं है पचास लाक लेकिन अरदिन साब मुझे जानते थी देखिए मेरबाद पेपर से उनका साइन भी है यहाँ देखिए उनको सैनिंग आउन भी दिया है न भाईयो छोटे मालिक इच्छाती के मेरी फिल्म बन अगर उनकी आखरी इच्छा पूरी न हुई तो उनकी आत्मा भड़ते रहेगी उनकी आत्मा की शानती के लिए आपको 50 लाक रुपर देने पढ़ेंगे साब क्यों भायो इनको 50 लाक रुपर देने चाहिए यह नहीं है चोटे मालिक ने हमारे और और बच्छों के लिए क पचास लाग तो क्या, जितना भी पैसा लगेगा, हम जरूर देंगे धन्यवाद भावी जी, धन्यवाद, बोलो भावी जी की, जाओ, भावी जी की, जाओ, महर्बाने करके आप सब मेरी फिल्म की महरत पर आईएगा, आप आएंगे ना, जरूर आएंगे, थेंग्यू नमस्कार, नमस्कार कैसे हैं जी? क्या बात है साब बहुत बड़े पर्डूसर लगते हैं आप एक मुकड़ा से इर्शाद इर्शाद चपल वाले जूते में आगे बनियान वाले टाय लगागे सारे कव्वे मोती खागे कहां से उल्लू के पठ्ठे आगे आदा परते हो क्या तुम्हें अज क्या है ले अकल का जाड़ो दिमां के खुली जाड़ खोल अकल के किवार वरना पड़ेगी तार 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 तमीज से बात करो जॉनी जॉनी मैं हूं सेर जॉनी मेरे नाम है यह मेरे भाई मोनी है दिल्दा जंडलमेन आप सागर साब नहीं आये सागर साब आती होंगे यह लो आगे आये आप आये बहार आये आपने कोई जंजीर होगी ने दीवार मेरे प्रडॉक्शन की लव स्टोरी में शोले भड़केंगे चांद मी चम्केंगी आप नारेल फुड़ेंगे साब जी आप क्यामरावन करेंगी और सागर साब आप महरत क्लैब देंगे हाँ अगर यह महरत अलो के खेक में भालू आगे बंदर खाने को रतालू आगे कैसे कैसे लोग चालू आगे मैं आता हूं अभी आता हूं तूपएड लोग सागर साप, जाने दीचे, आये अंदर चलतें महृरत का नारियल तोडते हैं हां आपने तो सारा घर ही तोड़ दिया, सारा बिजनेस अपनी तरफ मोलड दिया तो फिर नारियल की क्या ऋखात है वो तो हमें देखकर अपने ही तूट जाएगा यह आइं हरकत है यह हरकत नहीं एकंफी यह हरकत है बापु की ब्रगत है बापु की डेन है देखी जैसी चेन है, जॉनी, टॉनी, मॉनी, तू इन वन सुना होगा, हम त्री इन वन है, खानान है सूर्य मुखी, बैनर का नाम है त्री मुखी, फिल्म का नाम है 1998, A Musical Story, जिसका प्रोडूसर है जॉनी कपूर, म्यूजिक डिरेक्टर टॉनी रहमान, और लिलिक रैटर मॉ तॉनी, मॉनी, फिल्म इंडिस्टर के ख्यास में ऐसा पहला मॉरत है, जो न पहले कभी हुआ, न देखा, न सुना, आइए मॉरत का टाइम हो गया है, चलके नारेयर तोडिये, ताट साउन, क्यामरा, एक्शन, त्री मुखी फिल्म, 1998, A Musical Story, मॉरत शॉर्ट, आल थे मॉरत शॉर्ट चुमली पब चुमली चुमली पब चुमली चुमली पब चुमली पब चुमली प्यार करने आई हूँ दिल दिवाना लाए हूँ देखना, सोचना, आपके देवे दाहों में जने जने चुमली पब चुमली पब चुमली पब चुमली पब चुमली जित कला शकी, जित किश्या सकी, वो घड़ी सुहानी आ गए फिर वही समा, फिर वही जगा, फिर वही कहानी आ गई राज वो खोले दे, ये मता वो कौन है कौन है, कौन है वो कौन है, कौन है वो कौन है, कौन है वो कौन है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो था हसी एक शहर जिसमें था मेरा घर एक दिन जाने जा आई नागिन वहा दौलत के धेर पर धीबत उसी नजर हमने पूजा उसे उसने लूटा हमें जा सितमगर है वो एक पथर है वो अपना बना के अपनों नहीं तो हमको दगा दिया सपनों के घर को मन के नगर को पल में जला दिया हर खुशे चीन ली जिंदकी चीन ली सर चुकाए हुए सर चुकाए हुए मोचुपाए हुए मोचुप जानग्व तो पाला हुए स्रहन झाला उल तुकाए कìn परेश मैं, बबखअ मैं, बबखाए मैं, बख 노ाisha मैं, बख दो में आखातेनले, य९। बादू मतू पर सबचने कि कोशिश करो कुंने को नहीं किया है लेकिन हुन हो है गानुन की नदरों में तुमने नध्रों क्वातिया है यहा, पुलिस का गार्थ हो investigación तुम्हारे पती के अतिया तुमने नहीं मैने किया और तुम ये भी अच्छी तरह जानती। पिर तुम गुने का कैसे हो सकती हो। हदु वारा सारा प्लान कामियाब हो गया है और अब तुम बनी बनाए इमारत को रेट के गरोंदे के दा गिरान आचाती हो। अकर तुमने हमारी साधिश का बंदा फोर दिया, तो हम सब मुली तरह से फस जाएंगे, और नंदा फैमिली की जो दौलत अब तक तुमारे नाम है, वो सरकार के नाम हो जाएंगी, वो फिर क्या कहते हैं वो, धोबी का कुट्टा नगर का नगाट का इस ही आलत हो जाएंगी इसलिए मदू, प्लीज, रिलाक्स. मदू. Shut up. Shut up. तुमारे पतिकी यदिया तुमने नहीं मैंने किया. और तुम ये भी अच्छी तरह जानती हो कि तुमढरे शैसर का खून भी मैंने किया है. खेश गौने का कैसे हो सकती हो? मदू हमारा सारा प्लाइन कामियाब हो गया है और अब तुम बनी बनाई इमारत को रेट के गरॉंदी की तरह गिराना चाहती हो अकर तुम ने हमारी साधीश का भांटा खोड़ दिया तो हम सब पुरी तरह से थस जाएगी और नंगा फैमिली की जो दॉलत अब तक तक तुम मिकर से चोल हर तो हुं कि वो तैकल के ते है क्या कि जाको राखे साहिया मार सके नुद व्र कि दॉलत ख्लत करने की लिए हातों में दौलत के लखीर होनी चीज की आधा है मतलब तुम्हारी महत Ruskin एक नातक था एक नाटक तुन ने खेला, एक नाटक हमने खेला, तो तुम दोनों जिन्दा हो, सत्य कभी नहीं मरता, तुम सबने इतने सारे लोगों के सबने अपना गुनाह को बूल किया है, अपने मुझ्रिम होने का सबूत दिया है, वो देखो, तुम ये भी अच्छी तरह जानती हो कि तुम्हारे ससूल का खुन भी मैंने किया है, फिर तुम गुनेकर कैसे हो सकती हो, अदू, हमारा सारा प्लैन कामियाब हो गया है, और अब तुम बनी बनाई इमारत को रेत के गरोंदे की तरह गिराना जाए, देखा सागर, इसी सबूत को हासिल करने के लिए तो हमने ये ड इसलिए मैंने पूजा को फोन किया, ताकि वो अर्जुन को तुम्हारे घर आने से रोख सके, फिर तुम्हें सब कुछ बताने के लिए मैं तुम्हारे घर पहुंची, लेकिन जब मैं वहां पहुंची, इसका मतलब कि सारी दौलत सिर्फ हम दोनों में बठेगी, अहां, अ आपर टिके सारे कागजाद पर उसके दस्तकत लेने के बाद, हम मदू और उसकी बहन दोनों को खतम कर देंगे, और उस दिन मैंने फैसला कर लिया, कि चाहे मेरी बहन रहे या ना रहे, मैं अपने पापों का प्रैस्चित जरूर करूगी, इसलिए मैंने अर्जुन को घर अर्जुन सिर्फ अंजली ही नहीं, सागर की इस साजश का एक महरा, मैं भी हूँ, और निलेश भी इस साजश में शामिल है, निलेश भी साजश का हिस्तेदार है, क्यों, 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 बताऊंगी, सब कुछ बताऊंगी, लेकिन पहले तुम मुझे पुलिस कमिश्टर के पास लेचले, मुझे पुलिस कमिश्टर के पास लेचला, चुर्शी, तो मधू, ये है तुम्हारी बहन, जिसकी जान बचाय रखने के लिए तुमने सागर और डॉक्टर निलेश का साथ दिया, लेकिन तुम फिकर मत करना, हम इस बच्ची को उनके कैसे छोड़ा लेगे, और अर्जुन, तुमने उन दोनों के खिलाब सबूत एकठा करने के ल काल तो बहुत अच्छी चली, मगर तुम्हारा ही मौरत तुम्हे मात दे गया, हमारी रानी हमें धोका दे गई, हम राजा नहीं बन सकते, लेकिन एक और प्यादा है हमारे पास, उदर रेख, देवी, देवी, हरामजादे, इसी नन्नी सी जान को मौत की नौक पर रख कर तु अपना खेल खेलता रहा ना, सागर, हम तुम्हारे बारे में सब कुछ जान चुके थे, इसलिए हमने अर्जुन को सपोर्ट किया, और उसकी मौत का धोंग रचाया, अलो, केट रड़ी, क्वेक, ओके, अर्च क्या है, होकट का हलवा खाने चले थे, बावा का माल समझ के उड़ाने चले थे, ऐसी पड़ी लाद, होगए खड़ी खाट, अब जूते पड़ेंगे 307, तुम दोनों आपस में लेलो, बाट, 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 आदा बरजे, आदा आपस्टा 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 आपस आप डियो पाए चॉफ यॉफ यॉफ शी अव हॉ कि अरे साजित हीरो को बला शॉट रेड़ी है तरिये शोट डुप्लिकेट सी डुप्लिकेट नहीं मैं अपने सब शॉट्स खुद देता हूँ अरे सबाल कान सबाल हाचोण मैं आ रहा हूँ हाचोण अरे हीरो रेड़ी आप शॉट कैसे होगा अरे रे कोई बात नहीं कोई बात नहीं ऐसी बड़ी बड़ी शूटिंग्स में छोड़े चोड़े ग्लास टूटते रहते हैं फिकर मत करो हमारी पिक्चर सुपरेट है दूसर ग्लास एड़ी है थोड़ी देर में आ जागा से ठीके मुझे बुला ले ना मैं जरा हिरो इनके साथ बैठा अच्छा लगता है अच्छान मैं आगा हूँ तेरी शेकल का है तेरी यहार्ण तो शॉटर एडिया तो यहार्ण टीकिमा और मतेनी का अजागे गाट काट काट भु़र । हम पुछर जो हम हुआ हुयिए हुआ हुआ कि कbras ङ्ञाब कर दो कर दो कर दो कर दो हर्चो मैं आरा हूँ यह शूटिंग चल रही है तुनना तुनना पहले मोडर साइकल फिर साइकल अर यह सब अर्रेंज कर लो तब तक मैं एक्सराइज कर क्या था हूँ कि यह उसी का अद्मी है घ्रलो पखला इसको दमाजो छोना नहीं महारा इसको तक मैं मैं परना थे खाया हूँ अबेगोड़ों देश्राइज करते हो आप अर्जोन मैं आरा हूँ सब्सक्राइज तार्वाज अलो, पैर कराब तयार रखो, हम लोग आ रहे हैं, ओके वोगे वोगे कि थे हा सुरो मां आग रखो हम जाए उलो, हा। इस भूछी मैच, एा। बजसे हाさ बेह safer रहे जलो, जाहiała एंड़ी ! चल्ट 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 प्राइब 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 वह प्राइब डिका कैनो कर दो यहर है है प्धले जिले ह परव घ्ट हां हद दो कि अप्पपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपप अब्यों ओग साना टुँ तुए। ऊजुए अजुए। इसका भार पार अजिए तुए। बढल झुए। 5 हुआ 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 खुआ हुआ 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 और र ör Gini रचीदी रचीदी न उठाता ऊपर हाथ तो खड़ी हो जाती तेरी खाथ वैसे ऊपर जाके भी पड़ते जूते पूरे 360 इंस्पकर साब ले जा अपने साथ चला चला थांक्यू वेलकाम कोई देखे या न देखे देख लही है धरती सारी देख रहा है अंबर मेरे जानम तूने कैसा जादो जाला मुझको देखा पूपर जाला जूने दिल मत वाला मेरे जानम मेरी बलको मेरे रहता है हाव मेरा मुझसे कहता है सून मेरा दिल वाला मेरे जान सोचा न था जाना न था चाहत में है इतना असर होने लगा बेचैन मैं होने लगी तू बेखबर मैं जानती हूँ जाने वफा यहाल मेरा तू ने किया दूरी ना होगी अब धर्मिया सासों ने सासों से कह दिया जाने जाना मेरे जाना जाने जाना मैं दिवाना तूने मेरा कहना माना धड़कल को पैचाना मेरे जान मेरे जानम कर दो कर दो